Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश में लेक्चरर सिविल इंजीनियरिंग की वैकेंसी के बारे में और इसके रिगार्डिंग बहुत सारे कमेंट्स आते थे। उसका रीज़न था कि काफ़ी पहले 2020 में ये लास्ट टाइम वैकेंसी निकली थी और उसमें भी अनरिजर्व्ड की कोई वैकेंसी नहीं थी। तो ये RTI Reply आप देख सकते हो, जहाँ पे बताया गया कि इस टाइम पे लेक्चरर सिविल इंजीनियरिंग की जो वैकेंसी है 16 पोस्ट जो है वो वेकेंट है। और इसमें अगर मैं आपको कैडरे बताऊं तो अगर आप इनकी वेबसाइट पे देखोगे जो डायरेक्टरेट ऑफ टेक्निकल एजुकेशन है, तो इसमें आपको आर एन पी रूल्स मिलेंगे। जो last updated R N P rules हैं 2014 में है और वहाँ पे मेंशन है कि लेक्चरर सिविल इंजीनियरिंग का जो कैडरे है 22 का ये कैडरे है। उसके बाद अब आगे की कोई डिटेल नहीं है कि कैडरे इंक्रीज़ हुआ है या उतना ही कैडरे है, क्योंकि उसके बाद आर एन पी रूल्स भी अपडेट नहीं हुए हैं। तो इसमें ऐसा है कि हिमाचल में 16 जो है वो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज हैं, तो उस हिसाब से पूरी डिटेल यहाँ पे बनती है। और एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट या बैच वाइज या प्रमोशन ऐसा कुछ नहीं है। 100% आपको डायरेक्ट रिक्रूटमेंट यानी टेस्ट के माध्यम से ही यहाँ पे लेक्चरर सिविल इंजीनियरिंग की भर्ती देखने को मिलती है। नेक्स्ट टाइम मैं कोशिश करूँगा कि आपको कैडरे के बारे में भी बताऊँ, लेकिन अगर यहाँ पे 22 का कैडरे है उसमें से 16 वैकेंसी है, तो आप सम, मतलब आप देख सकते हो कि क्या हाल होगा जहाँ पे पॉलिटेक्निक गवर्नमेंट कॉलेज हैं, किस तरह से वहाँ पे काम चला हुआ है, क्या वहाँ पे आउटसोर्स जो है वो लेक्चरर रखे गए हैं या किस तरह से क्या चीज़ें चली हुई हैं, उसके बारे में तो अब मुझे लगता है कि जानकारी लेके आनी होगी और आपको बताना होगा। और इसमें अब देखते हैं कि बाकी प्रपोज़ल के बारे में तो फ़िलहाल कोई आइडिया नहीं है कि कोई प्रपोज़ल है वैकेंसी का, और इसमें बाकी चीज़ों के बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। फ़िलहाल मैंने आपको ये चीज़ बता दी। इसके बाद आपको एक वीडियो देखने को मिलेगी जहाँ पे हम बात करेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी का। हो सकता है उसमें सिविल इलेक्ट्रिकल की बात करी जाए, तो उस वीडियो का भी आपको वेट करना होगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।